नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ऋतिक बोथरा और आप देख रहे हैं हमारा अपना चैनल Garima Bothara। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं महाराजा गंगा सिंह विश्वविद्यालय बीकानेर के Time Table के बारे में। दोस्तों मैं आपको बता दूं, MGSU ने 2020 का Time Table जारी कर दिया है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपना Time Table है दोस्तों वो कैसे डाउनलोड कर सकते हैं और जो कुछ क्वेश्चंस दोस्तों जिसका सभी को डाउट है उसके बारे में अब यहाँ पर हम चर्चा करेंगे कि बीए का Non College का दोस्तों Time Table है वो आया या नहीं आया, या फिर Non College के Time Table में जिन सब्जेक्ट्स का Time Table है वो नहीं दिखाया जा रहा तो उनका जो एग्जाम है दोस्तों वो कब होगा, इन सारी बातों को दोस्तों हम जानेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले यदि आपने अभी तक हमारे अपने चैनल Garima Bothara को Subscribe नहीं किया है तो Subscribe कर लीजिए, बेल आइकन बटन को दबा दीजिए जिससे सभी प्रकार के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आपके पास पहुंचे सही वह सटीक न्यूज। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं, यदि आपको MGSU का Time Table है वो डाउनलोड करना है तो उसके लिए मैंने आपको डायरेक्ट लिंक का वो डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दी है, वहां पर क्लिक करके सीधा दोस्तों आप अपना MGSU का Time Table है वो डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों जो दूसरा जनरल क्वेश्चन हमारे सामने आ रहा है वो आ रहा है कि नॉन कॉलेजिएट स्टूडेंट का Time Table जारी किया गया या नहीं किया गया। तो मैं आपको बता दूं कि जितने भी यूजी यानी अंडर ग्रेजुएशन से संबंधित MGSU के स्ट्रीम है सभी का Time Table जारी कर दिया गया है, चाहे वो बीए हो, बीएससी हो, बीकॉम हो, BFA हो, BCA हो, LLB हो या फिर B-P-Ed हो या फिर B-LIB हो, सभी के Time Table दोस्तों जारी कर दिए गए हैं, चाहे नॉन कॉलेजिएंट हो चाहे रेगुलर हो। अब दोस्तों बात आती है कि नॉन कॉलेजिएंट का अब कल BA Part-3 का दोस्तों Time Table जो अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं वो ही आया है। उससे पहले केवल BA Part-1 और BA Part-2 non collegiate student का Time Table आया हुआ था। तो दोस्तों सभी में भ्रम ये हो रहा है कि जो ये कल Time Table आया है BA Part-3 का वो नॉन कॉलेजिएट स्टूडेंट का है या रेगुलर स्टूडेंट का। दोस्तों जो हमारे चैनल को रेगुलर फॉलो करता है उसे तो इस बारे में पता है, मैंने आपको बताया था कि केवल BA Part-1 और BA Part-2 दो ही ऐसी स्ट्रीम्स है जिसमें नॉन कॉलेजिएट स्टूडेंट और रेगुलर स्टूडेंट के एग्जामिनेशन एग्जाम है वो अलग अलग होते हैं। बाकी जितने भी स्ट्रीम्स है उन सभी के जो एग्जाम है दोस्तों वो एक साथ ही होते हैं। यानी जो अभी आप अपनी स्क्रीन पर Time Table देख रहे हैं BA Part-3 का वो नॉन कॉलेजिएट स्टूडेंट का भी है और रेगुलर स्टूडेंट्स का भी दोस्तों यही Time Table है। यानी बीए के चाहे नॉन कॉलेजिएट स्टूडेंट हो आप, चाहे रेगुलर स्टूडेंट हो, आप दोनों के जो Time Table है वो एकदम सेम ही होंगे, क्योंकि एग्जाम एक साथ ही होने हैं। आपके 16 मार्च को आपके एग्जाम स्टार्ट होने हैं, सोमवार को टाइमिंग रहेगी 3 बजे से लेकर 6 बजे तक। वो जो पहला पेपर है दोस्तों वो आपके इकोनॉमिक्स फर्स्ट का पेपर है। इसी तरह चाहे आप बीएससी हो, चाहे बीकॉम हो, चाहे आपका अन्य कोई भी स्ट्रीम हो, सभी के नॉन कॉलेजिएट स्टूडेंट और रेगुलर स्टूडेंट के जो Time Table है दोस्तों वो सेम है, आपका एग्जाम है वो एक साथ होना है। उसके बाद दोस्तों दूसरा क्वेश्चन हमारे सामने आया, वो ये आया कि जैसे सोशियोलॉजी सब्जेक्ट या फिर English literature subject non collegiate student के Time Table में नहीं दिखा रहे हैं तो उनका वो एग्जाम है वो कब होगा। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि नॉन कॉलेजिएट वाले जो स्टूडेंट है उनके वो नहीं दिखा रहा, उनके कल जो रेगुलर के Time Table जारी कर दिए गए हैं उनमें सोशियोलॉजी भी है, इंग्लिश लिटरेचर भी है, अन्य वो सभी सब्जेक्ट्स है जो नॉन कॉलेजिएट स्टूडेंट में नहीं थे। तो जैसे मान लीजिए कोई नॉन कॉलेजिएट स्टूडेंट है, उसका सोशियोलॉजी का जो फार्म भरा हुआ है, लेकिन सोशियोलॉजी का जो एग्जाम है वो नॉन कॉलेज के Time Table में नहीं दिखा रहा, तो आप उस क्लास का रेगुलर का Time Table देखें और जिस दिन उन रेगुलर का सोशियोलॉजी का एग्जाम है या अन्य किसी सब्जेक्ट का एग्जाम है उसी दिन आपका नॉन कॉलेजिएट स्टूडेंट का भी एग्जाम होगा। यानी कि जिन सब्जेक्ट को नहीं दिखाया जा रहा नॉन कॉलेजिएट के, उसका नॉन कॉलेजिएट हो चाहे रेगुलर हो, दोनों का जो एग्जाम है दोस्तों वो एक साथ ही होना है। ये कुछ एक दोस्तों भ्रम थे MGSU के Time Table के बारे में जो मैंने आपको बता दिया। और M A, M S C, M com का भी Time Table आना बाकी है, वो Time Table कब आएगा दोस्तों वो भी मैं आपको बता दूं कि अब मानकर चलिए आप लगभग 20 फरवरी तक आपके वो Time Table भी दोस्तों जारी कर दिए जाने चाहिए। 20 फरवरी मुझे लग रहा है कि Time Table जारी कर दिए जाएंगे। लेकिन दोस्तों साथ ही मैं आपको एक बात और बता दूं कि मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि जो यूजी के एग्जाम है वो 16 मार्च से स्टार्ट होने, और आप देख सकते हैं कि यूजी के एग्जाम 16 मार्च से स्टार्ट होंगे। मैं आपको ये भी बता दूं कि जो पीजी के एग्जाम है यानी पोस्ट ग्रेजुएशन के एग्जाम है दोस्तों वो 2 अप्रैल से स्टार्ट होंगे। आप ध्यान रख लीजिए दोस्तों, Time Table नहीं है लेकिन जो एग्जाम डेट स्टार्ट होगा वो 2 अप्रैल से आपके एग्जाम है वो स्टार्ट होंगे। तो MGSU से जुड़ी हुई कोई भी प्रकार की अपडेट, कोई भी प्रकार की न्यूज़, Time Table से जुड़ी हुई कोई भी अपडेट प्राप्त करने के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे अपने चैनल Garima Bothara को। मैं हूं ऋतिक बोथरा, धन्यवाद दोस्तों। वीडियो अच्छा लगे तो अधिक से अधिक शेयर जरूर करें।